Hello everyone, welcome to Star IQ। Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे दोस्तों, आज 7 मार्च 2023 के haryana current affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक Star IQ channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। एक सवाल पूछा था मैंने आप लोगों से बीते हुए लेक्चर में कि ग्रीष्म उत्तरायण के दौरान सूर्य की किरणें किस स्थान पर लंबवत पड़ती है। बेहद आसान सवाल था और आप लोगों ने सही आंसर भी दिया था। ये हमारी पूरी पृथ्वी हुई और ये हमारी पृथ्वी के बीचों बीच लाइन जाती है, जो इसको आप लोग कहा करते हो क्या, इक्वेटर या भूमध्य रेखा के नाम से जानते हो, विषुवत रेखा भी कहते हो। और एक लाइन है यहाँ पे 23.5 डिग्री अक्ष पे, यहाँ पे उत्तरी गोलार्ध की साइड जिसको कर्क रेखा कहते हो, एक दक्षिणी गोलार्ध में है जिसको आप लोग मकर रेखा कहते हो। और यहाँ पे हम लोग हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे 21 जून को सूरज आता है और यहाँ पे सूरज आता है 22 दिसंबर को आता है। 23 सितंबर और मार्च में जो है ना यहाँ पे दिन रात बराबर की वजह से यहाँ पे सूरज आता है। तो मार्च के बाद में सूरज उत्तरायण होता है, तो 21 जून को यहाँ आने की वजह से हमें दिन लंबा दिखाई देता है, गर्मी का भी मौसम रहता है। ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस कब मनाते हैं? ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस मनाते हैं दिसंबर महीने में, क्योंकि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पड़ता है तो हमसे बिल्कुल अपोजिट है उनकी जलवायु, ठीक है। तो इस सवाल का खैर आंसर आपका क्या है, कर्क रेखा। हरियाणा सरकार ढेंचा की खेती पर कितने रुपए प्रति एकड़ का वहन करेगी? तो हरियाणा सरकार जो है ना ढेंचा की खेती पर प्रति एकड़ 720 रुपए जो है ना वो देने वाली है सरकार। राज्य में प्राकृतिक खाद को निरंतर दिया जा रहा है बढ़ावा। और ढेंचा ये दिखने में कुछ ऐसा होता है, देखा होगा आप लोगों ने, ठीक है ना। ये इसके लिए 720 रुपये प्रति एकड़ 80% लागत मूल्य का वहन जो है वो हरियाणा सरकार करने वाली है। ऐसा हालांकि हरियाणा सरकार ने अपने बजट 2023-24 में कहा था। मैंने आपको बजट पढ़ाया होगा तो आप लोगों ने फोकस किया होगा इस बात पे भी। बजट से मुझे याद आया, मैं आप लोगों को जो है वो आज रात को 9 बजे लाइव सेशन ले रहा हूं, जिसके अंदर मैं पूरे हरियाणा के फरवरी महीने के पूरे हरियाणा के करंट अफेयर पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। और जिसमें से कुछ महत्वपूर्ण बजट के सेशन के क्वेश्चन हैं वो भी आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूंगा। राष्ट्रीय स्तर पर टॉप 50 में स्थान पाने वाली पालिकाओं के सफाई कर्मचारियों को प्रति माह कितनी अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि दी जाएगी? तो एडिशनल इंसेंटिव दिया जाएगा जो टॉप 50 नगर पालिका है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों को शायद याद हो तो पिछले साल 1 अक्टूबर की बात है, 1 अक्टूबर 2022 को दिल्ली के अंदर तालकोटरा स्टेडियम में हमारी माननीय नवनिर्मित राष्ट्रपति जिनका नाम द्रौपदी मुर्मू है, जो संथाल जनजाति से है, तो द्रौपदी मुर्मू जी ने एक रेवाड़ी जिला है और रेवाड़ी जिले की जो नगर पालिका है जिसका नाम क्या है, धारूहेड़ा, इसको हमारे हरियाणा की सबसे साफ नगर पालिका का सम्मान दिया था। और कुछ ऐसे ही इस बार के बजट में ये कहा गया कि टॉप 50 में पाने वाली स्थान पाने वाली पालिकाओं को, सफाई कर्मचारियों को, क्योंकि सफाई कर्मचारी तो खास ध्यान रखते ही हैं, ऐसे लोगों को 1000 रुपये प्रति माह जो है ये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, इंसेंटिव दिया जाएगा।
टॉप 50 में स्थान प्राप्त करने वाली पालिकाओं को सफाई कर्मचारियों को 1000 रुपये प्रति माह अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। हरियाणा कृषि विकास मेला 2023 का आयोजन 10 से लेकर 12 मार्च तक कहां पर आयोजित किया जा रहा है? तो ये 10 से लेकर 12 मार्च तक आयोजित किया जा रहा है अपने हिसार डिस्ट्रिक्ट के अंदर और हिसार के HAU के अंदर। मेला ग्राउंड नज़दीक गेट नंबर 3 बालसमंद रोड चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में होगा ये। अच्छा, एक्चुअली ये बात तो मैंने आपको पहले भी पढ़ा दी थी, लेकिन कुछ चीज़ें एडिशनली आप लोगों को रिवाइज करवानी थी। जैसे कि पहले दिन क्या है, सटीक कृषि और फसल विविधीकरण से संबंधित ये मेला है। दूसरा दिन बहुत इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, मोटे अनाज से संबंधित सर्वोत्तम खाद्य एवं प्राकृतिक खेती के बारे में, क्योंकि हम लोग 2023 को ही सेलिब्रेट कर रहे हैं इंटरनेशनल मिलेट ईयर। इसको आप लोग श्री अन्न के नाम से भी जानते हो, ये भी याद रखना। यूएनओ भी इसको मना रहा है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मना रहे हैं, भारत भी मना रहा है और हरियाणा तो खैर मना ही रहा है। और तीसरा दिन जो होगा ना, वो कृषि से संबंधित नवाचार यानी कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, उनसे संबंधित है ये। बाकी बहुत सारी चीज़ें भी है, जैसे एग्रीकल्चर से रिलेटेड औद्योगिक प्रदर्शनी की जाएगी, फसल प्रतियोगिता करवाई जाएगी, मिट्टी और पानी के नमूनों की सामान्य शुल्क पर जांच की जाएगी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं इस चीज़ के लिए बड़ा एक्साइटेड रहता हूँ हर बार, और अपने खेत की मिट्टी और पानी ज़रूर चेक करवाने के लिए मैं भी कोशिश करूँगा जाऊँ यहाँ पे। इसके अलावा खरीफ फसलों और सब्जियों के प्रमाणित बीजों की जानकारी में बिक्री होगी। कुछ ट्रैक्टर और सुपर सीडर वगैरह है जो भी खरीद सकते हैं, इस मतलब खरीद भी सकते हैं, खरीदने के अलावा यहाँ पे कुछ प्रतियोगिता भी रखी जाएगी। हरियाणा में सॉइल टेस्टिंग के लिए 140 लैब भी खोली गई थी। सॉइल हेल्थ कार्ड भी बनाया गया था, एक योजना थी जो 2020-21 के बजट में स्टार्ट की गई थी। हाल ही में 35वें स्प्रिंग फेस्टिवल की शुरुआत कहां पे हुई है? तो अभी हाल ही में 35वें स्प्रिंग फेस्टिवल की शुरुआत हुई है पंचकुला जिले के अंदर। अच्छा, पंचकुला में एक तो स्प्रिंग फेस्टिवल 35वां हर साल लगता है, मतलब ये इस बार 35वां है। एक पंचकुला में हर साल लगता है आम मेला, ये भी तुम याद रखना। पिछले साल का कौन सा था? 29वां आम मेला था, पिंजौर पंचकुला के अंदर ये मेला लगता है हर साल। तो ये दोनों मेले आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट पता रहने चाहिए, ठीक है। तो स्प्रिंग फेस्टिवल मतलब आप समझ सकते हो इन दिनों के अंदर नए नए फूल खिलते हैं, नए नए पौधे हैं, इससे संबंधित ही ये पूरी जानकारी रहती है। अच्छा, ऐसा ही एक फूलों का मेला लगता है जीजेयू यूनिवर्सिटी में भी लगता है। पिछले साल 9वां मेला लगा था, ठीक है ना। तो ये हर साल लगता तो फरवरी एंड या मार्च के फर्स्ट वीक में ही है। अब तक तो कोई इसका कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है, जैसे ही होगी कुछ नई अपडेट मैं आपको जरूर बताऊंगा। वसंत ऋतु के आगमन के साथ ही पंचकुला के अंदर 35वें स्प्रिंग फेस्टिवल की शुरुआत की गई थी, ठीक है। और इसके अलावा इन मुख्य सचिव जी यहाँ पे थे जिन्होंने इसका उद्घाटन किया था, शुभारंभ किया था, संजीव कौशल इनका नाम है, ठीक है। हाल ही में हरियाणा में कहां पर 39वीं राज्य स्तरीय पशु प्रदर्शनी आयोजित की गई है? तो देखो पिछले साल 38वीं थी और इस बार 39वीं है, तो लास्ट ईयर वाली थी फरवरी महीने के अंदर आयोजित की गई थी, ठीक है ना, भिवानी डिस्ट्रिक्ट के अंदर थी। और इस बार ये भिवानी से ही निकला हुआ एक जिला जिसका नाम है चरखी दादरी, यहाँ पे ये पशु प्रदर्शनी आयोजित करवाई गई थी।
करवाई मतलब जाएगी सॉरी 11 से लेकर 13 मार्च तक 39वीं होगी और घोसला रोड चरखी दादरी के अंदर ये होगी। यहाँ पे मेले में आने के लिए निःशुल्क बस सेवा है, विजेता पशुओं को आकर्षक इनाम दिए जाएंगे, हर दिन लकी ड्रा वगैरह है और बुलेट मोटरसाइकिल स्कूटी वगैरह कुछ ऐसे इनाम भी है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हिस्सा ले सके। पशुपालन, कृषि एवं बागवानी से संबंधित उत्पाद और यंत्रों की प्रदर्शनी है। पशुपालकों के मनोरंजन के लिए रागनी, हरियाणवी नृत्य, भांगड़ा इनका भी आयोजन है। खाना पीना भी बिल्कुल फ्री होगा, तो आप जा सकते हैं। यहाँ पे 10 मार्च से को 5 बजे जो है ना प्रांगण में पहुंचकर और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना होगा सबसे पहले 10 मार्च को शाम को। हरियाणा के कृषि मंत्री आप सभी को ये तो अच्छे से पता है, इनका नाम क्या है, जेपी दलाल है, जो लोहारू से जीते हुए हैं। हाल ही में किसे हरियाणा राज्य नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का आईजी नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में हरियाणा राज्य नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का आईजी नियुक्त किया गया है, इनका नाम है Amitabh Singh Dhillon. Option number A इस सवाल का ठीक है। और हरियाणा सरकार ने 12 आईपीएस अधिकारियों के तबादले किए हैं, जिनमें से अभी हरियाणा राज्य नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के ADGP additional director general of police जो है श्रीकांत जाधव, इनको हरियाणा सरकार ने हिसार रेंज का एडीजीपी नियुक्त किया है। हिसार रेंज के जो एडीजीपी है ममता सिंह, इनको लॉ एंड ऑर्डर मुख्यालय के अंदर नियुक्त किया गया है, ठीक है। और इसके अलावा अमिताभ सिंह ढिल्लों को हरियाणा के अंदर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का अभी हाल ही में आईजी नियुक्त किया गया है। इसके अलावा बाकी और भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जैसे आईजी प्रशासन संजय कुमार, इनको पंचकुला का नया कमिश्नर बनाया गया है। अब हरियाणा में 4 पुलिस कमिश्नरी हो चुकी है, सबको पता होगा, और पंचकुला का कमिश्नर, और ये एक्चुअली 4 ही हरियाणा के अंदर मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी एरिया हो जाएंगे अब। मतलब पहला कौन सा है, पहला है ये गुरुग्राम, दूसरा फरीदाबाद, तीसरा हाल ही में बना था पंचकुला, और चौथा अभी बजट में घोषणा हुई थी सोनीपत के लिए। और इसके अलावा मुख्यमंत्री जी ने संयुक्त अरब अमीरात के प्रतिनिधिमंडल के साथ अभी हाल ही में बैठक की है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। बैठक में इंडो अरब बिजनेस संबंधी कुछ मजबूती देने के लिए विस्तार से चर्चा हुई है। हरियाणा में उद्योग अनुकूल बनाने के लिए एक चीज़ होती है, इसको कहते हो आप इंडस्ट्रियल रिलेशन कहा करते हो। इंडस्ट्रियल रिलेशन का मतलब एक बहुत बड़ी सी इंडस्ट्री, जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग एग्जांपल ले सकते हो किसी भी एक इंडस्ट्री, फॉर एग्जांपल मारुति का ले लीजिएगा। और एक कोई भी इंडस्ट्रियल रिलेशन होता है उसके लिए एक तो होती है ऑनरशिप होती है, एक तो कैपिटल होता है मतलब एक कंपनी होती है, और एक होती है उसके अंदर लेबर होती है, याद रखिएगा। इन दोनों के मदद से ही इंडस्ट्रियल रिलेशन है वो चल पाते हैं। क्यों? क्योंकि मान लेते हैं कि ये एक पर्सन है जिसके पास में बहुत पैसा है, मान लेते हैं 100 करोड़ है, पर 100 करोड़ है तो क्या हो गया, ये क्या मान लेते हैं मारुति कंपनी का ऑनर है तो क्या ये कार्य बना पाएगा? बिल्कुल नहीं बना पाएगा, इसको लेबर की नीड होगी। अच्छा, लेबर के पास पैसा नहीं है पर उनको मंथली सैलरी चाहिए, तो इस करके वो इसका हिस्सा, तो दोनों के साथ मिलेंगे। अब इनको लॉ एंड ऑर्डर की बहुत ज़रूरत होती है, इसी करके क्या करते हैं, इसी के लिए हमें फिर ज़रूरत पड़ती है लॉ की, यानी कि गवर्नमेंट की। तो वही ये काम कर रहे हैं कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, मिलके ये एक्चुअली रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपने अपने कंट्री या अपने अपने एरिया को। और यहाँ अपने अपने एरिया में जितनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ होगी, चाहे वो प्राइवेट भी हो सकती है, तो उससे क्या इकोनॉमी बूस्ट हो जाती है, अपने आप में रोज़गार भी ज़्यादा पैदा होते हैं। फॉर एग्जांपल अब अरब देश से कोई हमारे यहाँ पे सेटअप करता है और वो सेटअप अगर करेगा तो यहाँ पे बहुत सारे लेबर्स हैं, वो उनको रोज़गार मिलेगा, गवर्नमेंट को इकोनॉमी में बूस्टअप मिलेगा। तो ये सब कुछ फंडे होते हैं, इसीलिए इन्वेस्टमेंट आया करता है बाहर का, ठीक है। इसके अलावा G20 meeting अभी हुई थी एंटी करप्शन ग्रुप की, ठीक है। तो यहाँ पे सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी का भी जो आए थे लोग, इन्होंने इसका भ्रमण किया था, पूरा देखा था, क्योंकि सुल्तानपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रामसर साइट का भी ऑलरेडी टैग मिल चुका है ना। कुछ लोगों ने पौधे वौधे भी लगाए थे, ठीक है, अपने अपने देश का झंडा लगा के, ठीक है। चलिए जी, इसके अलावा आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि निम्नलिखित में से किस नृत्य को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गरीबों की कथकली कहा है। आपको पता है ना कि हमारे पूरे भारत में 8 क्लासिकल डांस है, और ये कथकली कहाँ का है डांस? कथकली तो याद रखना केरल का है, और कथक जो है ना वो यूपी का है। एक्चुअली केरल में 2 डांस है, एक कथकली और एक जो है ना वो मोहिनीअट्टम है। भारतनाट्यम सबसे पुराना या तमिलनाडु का है। इसके अलावा स्त्रिया सबसे लेटेस्ट ऐड हुआ था असम का है, मणिपुरी मणिपुर का है, ओडिसी उड़ीसा का हो गया, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का हो गया। तो ये आपको 8 शास्त्रीय नृत्य भी पता होने चाहिए, एग्जाम पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट है। चलिए इस सवाल का ठीक आंसर दीजिएगा आप लोग, और मिलता हूं आप लोगों को मैं अपने अगले सेशन में। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल जरूर रखना और स्टार IQ channel को बहुत ऊंचा लेके जाइएगा, I mean subscribe करिएगा और वीडियो को लाइक तो ज़रूर करिएगा। और हाँ, रात को जो क्लास होती है मेरी, उस क्लास को ज़रूर देखा करें। जो GS foundation की तैयारी आप लोगों को करवा रहा हूँ, जो बच्चा अपना फाइनेंशियली बैकग्राउंड बहुत वीक समझता है और मेंटरशिप बैकग्राउंड भी बहुत वीक समझता है, जिसके पास पैसे हैं पर मेंटरशिप नहीं समझ पा रहा है और सही गाइड नहीं ले पा रहा है, और दूसरी बात पैसे नहीं है, बहुत भारी भरकम बैच ले नहीं सकता है, तो वो लाइब्रेरी में बैठ के बहुत आसानी से मेरी इस क्लास से अपनी बहुत बढ़िया से तैयारी कर सकता है। आप इस क्लास को देखिएगा, 4 लेक्चर जा चुके हैं, बाकी और लेक्चर्स भी देख सकते हैं आप लोग, आने वाले टाइम पे अपडेट होते रहेंगे वक्त के साथ ही। Thank you so much, अपना ख्याल जरूर रखना।